दोस्तो गुड बॉर्णिंग एंड वैल्कम बैक टू आर चैनल कलाम को सलाम तो कैसे है आप लोग मैं उम्मिद करता हूँ आप सब भी बहुत अच्छे होंगे और आपकी जो बोड परिक्षा जो आपकी परिक्षा होने वाली है फरवरी में उसकी तैयारिया बड़ी कर लिजे और वैल आइकन को दबाना मत बूलिएगा इससे आप लोगों को ये फायद होगा कि जब भी हमारी और से कोई नई वीडियो अपलोड की जाएगी तो आपको तुरंद उसका नोटिपिकेशन आ जाएगा ओके तो जल्दी से जल्दी कम ओन यू कैन आइए अब हम शुरू करते हैं हम सोक्रेट्स जो हमने इसके लोग को आपको वीडियो प्रोवाइड कर दी है तो जिन लोगों ने अभी तक उस लेक्चर को नहीं देखा प्लीज उसको देख लीजिए हमने अवर इंडियन म्यूजिक के लोग आंसर की वीडियो भी अपलो इसके शुरुवात करते हैं तो पहला जो आपको सवाल लिखा हुआ है देखें क्या लिखा हुआ है अंसरजी के सोक्रेट्स वोज ए ग्रेट फिलोजफर फिलोजफर का मतलब धार्शनिक नमर दो what were the important lessons in his school यानि कि महत्वपुन पार्ट कौन से थे इन ही स्कूल उसके विध्यालने में जब वो स्कूल में कौन से स्कूल में जो ज़रूरी महत्वपुन पार्ट थे वो कौन गोन से थे the important lessons in his school वर music and gymnastics जिम्नास्टिक आप लोग समझते हैं जो लोग यानि कि उस विध्यालने में जो important lessons थे वो थे music था और gymnastics था राइट तीसरे को देखिए बहुत easy लिखने की कोशिश की है what was system of death system यानि कि तरीका क्या तरीका था मोत का sentence in Athens देने का Athens में मोत की सजा देने का क्या तरीका था आप लोग को पता है when people were condemned to die मोत की सजा जब लोगों को मोत की सजा दी जाती थी they were given a cup of poison in Athens तो उनको Athens में एक जहर का प्याला दिया जाता था right next देखिए question number 4 को what did Socrates say what did Socrates say सुपरात ने क्या का before before कम तक पहले drinking the poison जहर को पीने से पहले यानि कि जहर पीने से पहले सुपरात ने क्या का देखिए क्या का जाता है सोक्रेट्स विष्ट सुपरात ने इच्छा की before drinking the poison जहर पीने से पहले that की बोर्ड माइट प्रोसपर संपन करना बोर्ड माइट प्रोसपर इस जर्णी उसकी यात्रा को from this यहां से to another world दूसरी दुनिया में यानि कि सुपरात ने इच्छा सुपरात ने जहर पीने से पहले इच्छा की कि भगवान उसकी यात्रा को इस दुनिया से उस दूसरी दुनिया तक संपन करे सफल करे why did Socrates not listen to his friends advice why did Socrates not listen सुपरात ने क्योंनही सुनी तू his friends advice अपने दोस्तों की सलाको अपने दोस्तों की सलाको से ने क्यों नहीं तो देखिये क्यों नहीं सुना उसने he was no card देखो इसको आप kaward भी बोल सकते और card बोल सकते हो और कार्ड का मतलग क्या होता है कायर, he was no card, वह कायर नहीं था, को नहीं था कायर, सुक्रा, he knew that, वह जानता था, की, he had done nothing wrong, nothing wrong, यानि कि कुछ गलत नहीं करना, उसने कुछ भी गलत नहीं किया, and he had only taught, उसने केवल सिखाया, to people, लोगों को, what he believed to be just and true, कि जिस चीज़ पर विश्वास करते हैं, क्या सही है, और क्या सच है, right, एक बर किसे बता रेता हूं, he was no card, वह कायर नहीं था, he knew that, वह जानता था, की, he had done nothing, he had done nothing wrong, उसने कुछ गलत नहीं किया है, and he had only taught to the people, what he believed to be just and true, और उसने लोगों को सिखाया, जिस पर वह विश्वा करते हैं, क्या सही है, और क्या सच है, right, just and true, मतलब सही और सच, clear guys, question number 6 पर आजाते हैं, 6 को देखे, why did Socrates vote to the court, वोट यानिकी कचहरी, सुपराद कचहरी या कोट क्यों गया, the man who were governing Athens, लोग जो गवर्निंग शाशन कर रहे थे, Athens, जो लोग Athens में शाशन कर रहे थे, समन, समन का मतलब बुलाया, समन, समन का मतलब बुलाया, socrates, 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 to appear before them, उनके सामने दिखाई देने के लिए, या उपस्तित होने के लिए, and to stand his trial, and to stand his trial का मतलब अपन, अपने बारे में, अपना पक्ष्रग, फिर से बताता हू, to stand his trial का मतलब होता है, दोस्तों, अपना पक्ष्र जगना अपने बारे में बताना कि जो आप पर आरोप लगाए जा रहा है आप उसके बारे में क्या कहना चाहते है तो अपना पक्ष प्रस्तुत करना पेश करना तो लोग एथेंस में शाषन कर रहे थे उन्होंनी सुपराद को अपना पक्ष रखने के लिए बूलाया अप आप लोगों के समझ में आ गया होगा चलिए कौशन नमबर सेवन की तरब बढ़ते हैं कौशन नमबर सेवन बोलता है क्राइटो कौन था वाट डिट सोकरेट से सुकराद ने क्या कहा तो हिम उससे बिपोर डैथ मौल से पहले सुकराद ने उसको क्या कहा अंसर देखें क्राइटो वाट वन ओफ सोकरेट्स प्विफिल्स का मतलब शिष्य है क्राइटो सुकराद के शिष्यों में से एक ता Socrates was to pay to coke, was to pay यानि कि चुकाना था, to coke एक मुर्गा, to osculapius, देखें, मैंने आप लोगों को बताए थे, asculapius, osculapius, कह सकते हैं आप उसको, एक देवता है उस समय के, तो सुकरात को इनका एक रिंट चुकाना था, यानि कि बली देनी थी, coke एक मुर्गे की, right, Socrates was to pay to coke, to osculap कि इस सुकरात को, और उसकी लापिस को एक मुर्गा धेट करना था, so he asked Crito to pay his debt, इसलिए उसने, इसलिए उसने क्या किया, Crito को कहा कि वो उसका कर्ज चुका दे, right, चलिए, question number 8 ती तरह बाते हैं, देखे, question number 8 क्या कहता है, why were his pupils sad, उसके शिशे क्यों दुखी थे, answer देखे, the judges condemned Socrates to death, judge ने सुकरात को मोर्ग की सजा दी थी, so his pupils were sad, इसलिए उसके शिशे दुखी थे, right, question number 9 तो देखे, What was Socrates aim, सुकरात का क्या उदेश का, in talking to people, लोगों से बात करने का, What did Socrates often, often का मतला, अक्सर, talk to the people of Athens, सुकरात अक्सर लोगों से, एथेश के लोगों से क्या बाते किया करता था, what was Socrates's aim in talking to people सुक्रात लोगों से बात क्या बात करने का what did Socrates often talk to the people of Athene सुक्रात Athene के लोगों से अक्सर क्या बाते किया करना Socrates told the people, सुक्रात लोगों को बताया that everyone must learn to think for himself कि सभी को अपने बारे में सोचना चाहिए सोचने का, सोचना चाहिए यह चीज़ी याद रखनी चाहिए कि हमें सबको अपने बारे में सोचना है He wanted Athene to be a perfect state कि Athene को एक संपूर्ण राज्य बनाना चाहता था So he told people that everyone must be educated इसलिए इसने लोगों को कहा कि सभी को शिक्षित होना चाहिए Okay Question No.10 What feelings did the jailer say Did the jailer say to Socrates before giving him a cup of poison यानि कि अपनी भावनों के बारे में क्या कहा Jailer ने सुक्रात को उसको जहर का प्याले देने से पहले जब Jailer ने Jailer सुक्रात को जहर का प्याला देने वाला था तो उसने कुछ अपनी भावनों को व्यक्ष्ट किया तो वे क्या क्या कहा उसने The jailer asked Socrates जेलर ने सुपरात को कहा, if he would not be angry with him, क्यों वै उससे प्रोधित ना हो, when he asked him to drink the poison, जब वै उसको जहर पीने के लिए कहे, his eyes were wet, उसकी आखे नमती, गीलिती, with tears, आशों से, when he gave him a cup of poison, जब उसने उसको जहर का प्याला दिया, the jailer asked Socrates, if he would not be angry with him, when he asked him to drink the poison, क्यों वै उससे गुसा ना करे, जब वै उसको जहर का प्याला दिया, उसकी आखे नमती, his eyes were wet with tears, उसकी आखे आशों से नमती, when he gave him a cup of poison, जब उसको जहर का प्याला दिया, question number 11 को देखिए, what did Socrates say to teach, सुक्रात ने क्या का, to teach the people by talking to them, what did Socrates say, सुक्रात ने क्या का, to teach, सिखाने के लिए the people लोगों को by talking to them, उनसे बात करके, उनसे बात करके लोगों को, क्या सीखने के लिए कहा, Socrates pride to teach the people, सुक्रात ने प्रियास किया, देखे students, यह जो portion number 11, इसमें थोड़ी से मुझे लगता चलती है, आप यहाँ पर सवाल में, यहाँ पर जहाँ से लिखा है, what did Socrates say, यहाँ पर से की स्थान पर यहाँ आए आएगा, मैं इसको सही कर देता हूँ, यहाँ पर T-R-Y आएगा, ओके, अब यह सही है सवाल, what did Socrates try, सुक्रात ने क्या प्रियातन किया, to teach, सिखाने का, the people, लोगों को, by talking to them, उनसे बात करके, लोगों से बात करके, सुक्रात ने उनको क्या सिखाने की कोशिश की, ठीके, अब यह सवाल बिल्कुछ सही है, अब देखें सकांसर, Socrates tried, सुक्रात ने कोशिश की, to teach, सिखाने की, the people, लोगों को, by talking to them, उनसे बात करके, that questioning and discussing, सवाल करना, और तर्क वितर्क करना, would help the people, ल What was right and noble, क्या तुछ सगी है, और noble का मतलु नया है, ऐसे आप बोल सकते हो, तो सुक्रात ने कोशिश की लोगों को सिखाने की, उनसे बात करेगे, कि आपको सवाल करने चाहिए, तर्क वितर्क करना चाहिए, इससे लोग किसी मदद में लेगी, लोगों को यह जानने के लेग यह बल्गिंग का मतलब उबरा हुआ, बाहर की तरफ निकलाओ, यानि की coming out, बाहर की तरफ निकलाओ, next, wealth, wealth अमीरी को बोलते है, धन को बोलते है, तो आप riches कह सकते हो, r-i-c-h-e-s, riches, familiar, f-a-m-i-l-i-a-r, familiar का मतलब होते है, जानकार, तो जानकार को क्या बोलते है, non, k- परसिद्धी को बोलते है, दूसरा इसका word होते है, reputation, क्या बोलते है, reputation, right, अगला देखे, u-double-t-e-r-e-d, इसको बोलते है, uttered, क्या बोलते है, uttered, और uttered का मतलब होते है, कहना, या कहा, तो इसका दूसरा शब्दी क्या होगा, said, s-a-i-d, said का मतलब भी, कहा, last, देखे, प-a-u-s-a-d, इसको pause नहीं बोलते है, इसको post बोलते है, क्या बलते है, आप लोगों को ये समझ में आगे होगे, please इसको अच्छी तरह कर लीजेगा, ये भी बहुत important question है, please उमीद करता हूँ, आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हूँ, please हमें comment करके ज़रूर ब गुदा बॉटब सुने झायासरी हिए्योn करते है है, जबुदक्वान करीस है, कि बोगों कर एंचा JACO प्यासरी हिए्यों करके कर दोपना है, जबुदक्ष情 कर दोいます, बभी तरह को सकते लिए्यों करई करना दिरे полож math शोग है, उन्मी आपके पुदक्वारापग司 कर discussion